नमस्कार बच्चों, आइए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। यहाँ पर मैंने पहले से लिखा हुआ है, a milkman sold two buffaloes for twenty thousand each. ठीक है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ की ईच बफेलो उसने बेची, यानी ए उसने मिल्क मैन ने टू बफेलोज बेची, जो वन की कॉस्ट है वो ट्वेंटी थाउजेंड है और सेकंड की कॉस्ट भी ट्वेंटी थाउजेंड है, जो बेचने की कॉस्ट है, ठीक है, सेलिंग कॉस्ट है। अच्छा, और one he made a gain five percent, और एक पर तो उसे फाइव परसेंट गेन हुआ, and on the other a loss of ten percent, और जो दूसरी सेकंड बफेलो उसने सेल की थी उस पर टेन परसेंट लॉस हो गया। फाइंड ओवरऑल गेन और लॉस, हमें टोटल में गेन और लॉस फाइंड करना है। बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, आइए हम थोड़ा सा देखते हैं, थोड़ा सा लेंथी है लेकिन इसको आप ध्यान से देखिए, आपके ज़रूर समझ में आएगा। देखिए, सबसे पहले हम total selling price of two buffaloes लिख लेते हैं ताकि बाद में फाइंड ना करना पड़े। Total selling price of two buffaloes, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख दूँ, जो फर्स्ट की फर्स्ट सेल की है वो भी ट्वेंटी थाउजेंड की है, प्लस जो सेकंड की है वो भी ट्वेंटी थाउजेंड की सेल की है, और दोनों की कॉस्ट हो गई फोर्टी थाउजेंड। ठीक है बच्चों, ये आपको याद रखना है, ये वाली कॉस्ट हमें बाद में जरूरत पड़ने वाली है। अच्छा, फर्स्ट जो बफेलो है, ठीक है, उसकी सेलिंग प्राइस है ट्वेंटी थाउजेंड। मैं दोबारा अब इसकी हम जो लॉस दिया हुआ है, गेन दिया हुआ है, ये गेन है, ये लॉस है, इसके हम फाइंड कर लेते हैं। तो हमें कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी पड़ेगी। अब सेलिंग प्राइस तो गिवन है कि फोर्टी थाउजेंड की बेच दी, लेकिन एक पर तो उसे फाइव परसेंट का गेन हुआ और सेकेंड पर उसे टेन परसेंट का लॉस हुआ। तो अब हम अगर हमें पता लग जाए उसने खरीदी कितने की थी, ठीक है, उसने बाई कितने की की थी, तो हमें उसका लॉस और गेन हम फाइंड आउट कर सकते हैं। ये तो हमारा सेलिंग प्राइस आ गया, कितने की उसने बेच डाली। अब सबसे पहले कॉस्ट प्राइस, ठीक, कॉस्ट कॉस्ट प्राइस नहीं मतलब selling price, selling price of first buffalo, ये इसकी सेलिंग प्राइस है ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, इस पर उसे गेन हुआ, गेन लिया उसने फाइव परसेंट का, तो फाइव परसेंट इसका निकाल लेते कितना होता है, ठीक है ना बच्चों, कॉस्ट प्राइस निकालने के लिए फाइव परसेंट। अब बच्चों देखो, एक चीज़ का याद रखना है, हमारे पास सेलिंग प्राइस है और गेन भी, इसी के अंदर गेन है, तो अगर हमें कॉस्ट प्राइस निकालना है तो कॉस्ट प्राइस निकालने का एक फॉर्मूला होता है, उसे आप याद रखिए, सेलिंग प्राइस इंटू हंड्रेड और हंड्रेड प्लस प्रॉफिट या गेन, ठीक है, इस फॉर्मूले से हम इसको निकाल सकते हैं। ठीक है, सेलिंग प्राइस क्या है, ट्वेंटी थाउजेंड इंटू हंड्रेड और हंड्रेड प्लस गेन कितना, फाइव, वन हंड्रेड फाइव हो गया। आइए इधर लिख लेते हैं दोबारा, ट्वेंटी थाउजेंड ये देखिए वन हंड्रेड फाइव। आप इसको आप फाइव से काट दीजिए, फाइव टू जा टेन, फाइव वन जा फाइव, फाइव से ये कट गया, फाइव टू जा टेन, ठीक है। आइए मल्टीप्लाई टू टू जा फोर और टोटल जीरो कितने हैं, one two three four five, five zero लगा दीजिए, one two three four five और ये ट्वेंटी वन, ठीक है। आइए इसका हम आंसर इधर लिख लेते हैं, कितना आएगा। अब इसका आंसर हम इसको आगे कैसे काट, इसको डिवाइड कर देते हैं और मैं इसका आंसर यहाँ पे लिख देता हूँ। आइए इसको डिवाइड कर लेते हैं एक तरफ, ठीक है बच्चों। ये आपको रफ काम पे अगर पेप एग्जाम में आता है तो आप इसको रफ काम पे आप इसको करके देख सकते हैं, ठीक है। ये ट्वेंटी वन से इसको डिवाइड करते हैं, ट्वेंटी वन की टेबल वन पे चलेगी, ट्वेंटी वन वन जा ट्वेंटी वन, क्योंकि टू पे तो फोर्टी टू हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा। आइए माइनस कर देते हैं, टेन में से वन नाइन, थ्री में से टू वन और ये नीचे जीरो डाउन कर लेते हैं, ठीक है। अब ट्वेंटी वन नाइन जा नाइन पे चलेगी, वन हंड्रेड एट्टी नाइन होता है, ठीक है। यहाँ पे वन बच गया, अगली जीरो इसमें फाइंड कर लेते हैं। अब देखिए टेन पे तो टेबल नहीं चलते, तो हम क्या करते हैं, ऐसी कंडीशन में जीरो लगाकर एक अलग जो सेकंड डिजिट है उसको भी डाउन कर लेते हैं, ठीक है बच्चों। <coughs> आइए आ इसको करते हैं। ट्वेंटी वन की टेबल चलेगी, ट्वेंटी वन फोर जा फोर जा पे चलेगी ये, ट्वेंटी वन फोर जा फोर वन जा फोर, ठीक है, और फोर टू जा एट, यहाँ टेन में से फोर सिक्स, यहाँ पे रह गया नाइन में से एट वन, अगली जीरो डाउन कर लेते हैं, ठीक है। अब ये आ गया वन हंड्रेड सिक्सटी, तो तो इसकी टेबल चलेगी सेवन पे, ट्वेंटी वन सेवन जा वन हंड्रेड फोर्टी सेवन, क्योंकि एट पे तो ज़्यादा हो जाएगा। अब टेन में से इसमें से माइनस कर दे थ्री और यहाँ पे फाइव में से वन, ठीक है बच्चों। आगे देखो थर्टीन आगे टेबल नहीं चलते तो हम क्या करें, जीरो पॉइंट लगा के जीरो डाउन कर लेते हैं, तो सिक्स पे चलेगी वन हंड्रेड ट्वेंटी सिक्स, तो इस प्रकार यहाँ पे फोर बच गया और जीरो एक बार कर सकते हैं तो वन, ठीक है बच्चों। ये ट्वेंटी वन इस पे हम कर सकते हैं। अब ये आपका आंसर आ गया, इसको मैं इधर लिख दूँ, अप्रोक्सीमेट आ जाएगा इसका जीरो, ठीक है बच्चों। आपको बिल्कुल ऐसे ही ध्यान देना है। ये देखिए यहाँ पर ये बच्चों नाइन है, ठीक है, यानी उसकी जो फर्स्ट बफेलो की कॉस्ट प्राइस थी वो थी nineteen thousand forty seven point six one, ठीक है बच्चों। ये आपकी कॉस्ट प्राइस आ गई। अब हम आगे उसको और करते हैं, ठीक है। अब सेकंड का निकालते हैं, सेलिंग प्राइस ऑफ सेकंड, ये आपको याद रखना है, ये वाले सेलिंग प्राइस यहाँ पे ऑफ सेकंड बफेलो, Selling price of second buffalo भी कितनी है, ट्वेंटी थाउजेंड है। अच्छा, इस पर क्या हुआ, लॉस हो गया इस पर, इस पर तो हुआ लॉस, लॉस कितना हुआ टेन परसेंट, ठीक है, टेन परसेंट गिवन है। आप इसकी भी हमें कॉस्ट प्राइस फाइंड करनी है, तो कॉस्ट प्राइस फाइंड करने के लिए वही formula, selling price into hundred और हंड्रेड, लॉस हमेशा क्या होता है माइनस होता है, इसलिए मैंने माइनस कर दिया लॉस, ठीक है। आइए selling price twenty thousand into one hundred और हंड्रेड माइनस लॉस, लॉस ये आ गया। आइए इसको एक बार फिर लिख लेते हैं, बिल्कुल आसान है, कोई ज़्यादा नहीं है। और हंड्रेड में से टेन माइनस करेंगे नाइन्टी, ठीक है, जीरो से जीरो काट दीजिए। आइए इसको मैं इधर लिख लेता हूँ टू, देखिए one two three four five five zero two three four five और नाइन से इसको डिवाइड करना है, ठीक है। इसका भी हम आंसर इधर लिख लेते हैं, नाइन से इसको मैं डिवाइड इधर कर लेता हूँ, देखते हैं कितना आता है, थ्री फोर फाइव नाइन से नाइन टू जा एटीन, टू जीरो नाइन टू जा एटीन, ठीक है, टू, ये देखिए टू टू आता जा रहा है तो यही आएगा। हम इसमें ये तो बड़ा आसान हो गया, अगली जीरो नाइन टू जा एटीन टू जीरो, ठीक है, यानी मैं इसको शॉर्टकट में लिखना चाहता हूँ टू टू आ जाएगा। देखिए तो इसका आ गया two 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 point two two, यानी जो सेकंड बफेलो उसने कॉस्ट की प्राइस यानी खरीदी थी twenty two thousand two hundred twenty two rupees twenty two पैसे में, ठीक है। अब हम इसमें देखते हैं टोटल कॉस्ट प्राइस कितनी आती है। Total cost price of two buffaloes, ठीक है, यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ। एक तो आ गई, एक तो ले nineteen thousand forty seven rupees point six one, ठीक है, और जो सेकंड आई है वो है twenty two thousand two hundred twenty two point two two. आइए इसको ऐड कर लेते हैं। Total cost price three two eight seven two nine six two और यहाँ पर हम इसको कर देते हैं one three one four forty, ठीक है, ये आ गया आपकी, ये टोटल कॉस्ट प्राइस आ गई। आप देखिए यानी forty one thousand two hundred sixty nine point eight three में उसने खरीदी और टोटल बेची जो फोर्टी थाउजेंड में बेची, इसका मतलब लॉस हो गया। तो सीधा हम लॉस निकाल लेते हैं क्योंकि महंगी तो उसने खरीदी है, ठीक है, ज़्यादा कॉस्ट उसने खरीदी है और उसको चीप रेट में यानी सस्ता उसने उसने बेच दिया है, तो लॉस हो गया। तो लॉस कैसे होगा, लॉस कॉस्ट प्राइस में से हम सेलिंग प्राइस माइनस कर देते हैं।
ये मैं लिख लेता हूँ eight three minus forty thousand. ठीक है बच्चों, ये हमने लिख लेते हैं। अब इसको माइनस करने का तरीका क्या है देखिए, क्योंकि इसमें पॉइंट नहीं, पॉइंट लगा के जीरो जीरो, इसको नीचे लिखेंगे, बड़े नंबर को ऊपर लिखते हैं तो पॉइंट एट थ्री तो आएगा ही आएगा। अब <laughs> ये आ गया नाइन सिक्स टू वन, ये आपका क्या आ गया, ये लॉस आ गया। उसने उस दोनों बफेलो पर लॉस लिया one thousand two hundred sixty nine point eight three rupees का। ठीक है बच्चों, ये क्वेश्चन आपका सोल्व हो चुका है। आपको ये क्वेश्चन कैसा लगा मुझे कमेंट्स में ज़रूर लिखें और इसमें से सीखकर आप दूसरे बच्चे को ज़रूर सिखाएं। चलो कदम बढ़ाएं, देश को शिक्षित बनाएं। मिलते हैं अगले पार्ट में, तब तक के लिए बच्चों धन्यवाद।